banka जिला में शराब तस्करी के खिलाफ अब तक की सबसे बड़ी रेड में सोमवार को करीब पैंसठ लाख रुपए मूल्य की विदेशी शराब जब्त की गई। शराब की यह बड़ी खेप झारखंड के गिरिडीह से उत्तर बिहार के कटिहार रोड ले जाई जा रही थी। ट्रक पर महंगे ब्रांड के 620 कार्टून विदेशी शराब सीमेंट की बोरियों के नीचे छिपाकर लाए गए थे। शराब तस्करी के खिलाफ यह कार्रवाई उत्पाद विभाग की banka टीम ने की है। कार्रवाई में ट्रक चालक सहित दो तस्कर गिरफ्तार कर लिए गए हैं। मुख्य सरगना की तलाश की जा रही है। banka जिले में उत्पाद विभाग ने शराब तस्करों के खिलाफ अभियान छेड़ दिया है। इस अभियान में विभाग को लगातार सफलता भी मिल रही है। जिले के अंतर्राज्यीय सीमा से लगने वाले सभी प्रमुख सड़कों और राजमार्गों पर उत्पाद विभाग के स्पेशल टास्क फोर्स की टीम लगातार गश्त लगाती छापेमारी कर रही है। इस अभियान में पिछले कुछ सप्ताह के भीतर उत्पाद विभाग की banka टीम को कम से कम पांच बड़ी सफलता मिली है, जिसमें पांच ट्रक और कई छोटे वाहनों सहित करीब दो करोड़ रुपए मूल्य के विदेशी शराब जब्त और बरामद करने में कामयाबी हासिल हुई है। इस अभियान की ताजा कड़ी में उत्पाद विभाग की banka टीम ने भागलपुर हंसडिया हाईवे पर banka जिला अंतर्गत Bounsi थाना क्षेत्र में गुरुधाम मोड़ के समीप हंसडिया की ओर से आ रहे एक ट्रक की तलाशी ली तो टीम में शामिल अधिकारियों और सुरक्षा कर्मियों की भी आंखें फटी रह गई। तस्कर ने ट्रक पर लोड शराब के इस भारी भरकम खेप को मंजिल तक पहुंचाने के लिए बेहद सातिराना अंदाज में उसे सीमेंट की बोरियों के नीचे छिपा कर रखा था। बालू माफिया banka शहर में प्रशासन की नाक के नीचे अपनी माफियागिरी करने की जरूरत खुलेआम कर रहे हैं। शहर के प्रमुख मार्ग पर डंप कर यहां बालू का अवैध कारोबार चल रहा है। इस अवैध कारोबार का भंडाफोड़ सोमवार को जिला खनन पदाधिकारी संजय कुमार ने किया। खनन पदाधिकारी के मुताबिक डंप बालू को जब्त कर लिया गया है। इस मामले में कानूनी कार्रवाई की जा रही है। जिला खनन पदाधिकारी संजय कुमार ने बताया कि banka शहर में गांधी चौक के आगे Katoriya रोड में जगतपुर के समीप मुख्य सड़क के किनारे बड़े पैमाने पर बालू डंप था, जहां से रात के अंधेरे में ट्रैक्टर के जरिए बालू की अवैध रूप से ढुलाई होती थी। इस कारोबार की जानकारी प्रशासन तक पहुंची तो उनके विरुद्ध कार्रवाई हुई। जिला खनन पदाधिकारी के मुताबिक गांधी चौक से होकर बालू के ट्रांसपोर्टेशन की पुष्टि सीसीटीवी फुटेज में भी हुई है। पुष्टि होने के बाद बालू के ट्रांसपोर्टेशन की रूट पॉइंट की तहकीकात की गई। तहकीकात में banka शहर के जगतपुर के समीप Katoriya रोड में मुख्य सड़क के किनारे बड़े पैमाने पर बालू डंप पाया गया। सोमवार को सशस्त्र बल के साथ उनके खिलाफ कार्रवाई की गई। खनन पदाधिकारी ने जेसीबी की मदद से दो हाईवा पर लाद कर उक्त करीब एक हजार सीएफटी बालू को जब्त करते हुए बालू डंपिंग पॉइंट जेठोर पहुंचाकर स्टोर कर दिया। उन्होंने बताया कि इस सिलसिले में एक अवैध बालू लोड ट्रैक्टर भी जब्त किया गया है, जिसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा रही है। जब्त बालू जिस घर के सामने डंप था, उसके मालिक से जब इस सिलसिले में कागजात की मांग की गई तो वे उपलब्ध नहीं करा सके। उन्होंने बताया कि इस कारोबार में शामिल माफिया तत्वों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा रही है। banka जिला के amarpur थाना क्षेत्र के चपड़ी सुड़ीहारी ग्रामीण पथ के समीप बलुआ गांव के पास अवैध खनन से हुई गड्ढे में स्नान करने के दौरान डूबकर एक युवक की मौत हो गई। मृतक युवक की पहचान बेजूडीह पंचायत के चकमुरली टोला निवासी भवेशानंद ठाकुर के तेईस वर्षीय पुत्र कृष्णा ठाकुर के रूप में हुई है। घटनास्थल पर मौजूद ग्रामीणों से मिली जानकारी के अनुसार बलुआ गांव के समीप रोड किनारे खेत से काफी मात्रा में बालू निकालने के कारण खेतों में बड़े बड़े गड्ढे बन गए और गड्ढा पोखर में तब्दील हो गया। सोमवार की दोपहर कुछ बच्चे और युवक उसी पोखर में स्नान कर रहे थे। थोड़ी देर के बाद कुछ बच्चे शोर मचाते हुए बलुआ गांव की ओर दौड़े और बताया कि एक युवक स्नान करने के दौरान गड्ढा में डूब गया। सूचना मिलते ही ग्रामीण दौड़कर पोखर के समीप पहुंचे और पोखर से युवक को बाहर निकाला, लेकिन तब तक युवक की मौत हो गई थी। युवक की पहचान होने पर उसके गांव में सूचना दी गई। सूचना मिलते ही ग्रामीण एवं युवक के परिजन घटनास्थल पर पहुंचकर शव की शिनाख्त करते हुए घटना की सूचना amarpur थाने में दी। सूचना मिलने पर amarpur थाने में पदस्थापित अवर निरीक्षक रामविचार सिंह पुलिस बलों के साथ घटनास्थल पर पहुंचकर सबको अपने कब्जे में लेते हुए पोस्टमार्टम के लिए banka भेज दिया और मौजूद परिजनों के बयान को कलमबद्ध किया। घटनास्थल पर मौजूद मृत युवक के परिजनों एवं ग्रामीणों ने बताया कि मृतक मां बाप का इकलौता पुत्र था। आर्थिक स्थिति कमजोर रहने के कारण इनके माता पिता रांची में रहकर मजदूरी करते थे। मृतक भी अपने मां बाप के पास रहकर एमए की तैयारी कर रहा था। चार दिन पूर्व ही मृतक अपने गांव आया हुआ था। ग्रामीणों ने बताया मृतक बड़ा ही मृदुल स्वभाव का व्यक्ति था। पढ़ाई में हमेशा अव्वल रहता था। आर्मी की तैयारी को लेकर सुबह सुबह दौड़ लगाता था। घटना की सूचना मृतक के माता पिता को दे दिया गया है। वहीं घटना से पूरा ग्रामीण मर्माहत दिख रहे हैं।
ये कौन है मृतक आपके?
ये हमारे पोता लगे हैं रिलेशन में।
पोता लगे।
हाँ,
और क्या हुआ इनके साथ में?
इनके साथ में बच, चार बच्चे के साथ ही आए थे स्नान करने के लिए।
अच्छा।
उसी क्रम में जैसे ही डूब गया और डूबने के बाद पता चला कि यहाँ के ग्रामीण लोग खेतिहर में जो मजदूर सब काम कर रहे थे, इन्होंने हल्ला किया।
हाँ। हाँ।
इनके हल्ला पर जो है सो यही लोग गांव की सहायता से इनको निकाला गया। फिर गांव को फिर खबर किया गया, तब गांव से हम लोग आए हैं।
अच्छा, ये पोखर, ये पोखर है क्या?
नहीं तो ये किसी की निजी खेत संपत्ति है, उसको खांद करके बालू
अच्छा।
बालू खनन किया गया है।
बेचा है, बालू खनन किया गया है।
हाँ। बालू खनन के आसपास ये गड्ढा हो गया।
हाँ हाँ,
इसके पिताजी का क्या नाम है?
इसके पिताजी का नाम भवेशानंद ठाकुर है।
अच्छा, वो कहाँ रहते हैं?
हाँ, वो रांची में रहते हैं।
रांची में रहते हैं।
हाँ, प्राइवेट जॉब करते हैं या अकेले अभी आई की थे, एमए की पढ़ाई कर रहा है बच्चा।
अच्छा, ये घर में थे।
banka जिला के Katoriya थाना में दर्ज डकैती कांड के फरार अभियुक्त के घर Katoriya थाने में पदस्थापित अवर निरीक्षक रंजीत कुमार रंजीत ने amarpur थाने में पदस्थापित सहायक अवर निरीक्षक अनिल कुमार के सहयोग से कुर्की जब्ती किया। मौके पर Katoriya थाना के अवर निरीक्षक रंजीत कुमार रंजीत ने बताया कि सन 2015 में amarpur थाना क्षेत्र के पूरनचक गांव निवासी विनोद यादव का पुत्र सावन कुमार के खिलाफ Katoriya थाने में डकैती मामले को लेकर प्राथमिकी दर्ज की गई थी। मामले में युवक फरार चल रहा था। न्यायालय से कुर्की वारंट निर्गत होते ही amarpur पुलिस के सहयोग से आरोपित के घर कुर्की किया गया। वहीं भारी संख्या में पुलिस बलों को देखते ही ग्रामीणों की भीड़ आरोपित युवक के घर के समीप एकत्रित हो गई। आरोपित युवक की पत्नी बार बार पुलिसकर्मियों के पैरों पर गिरकर कुर्की की कार्रवाई रोकने की गुहार लगाती रही। Katoriya पुलिस ने बताया कि न्यायालय के द्वारा कुर्की वारंट निर्गत किया गया है, इसमें हम लोग कुछ नहीं कर सकते। आरोपित के घर का चौकी, दरवाजा, बर्तन आदि उठाकर पुलिस अपने साथ लेकर चली गई। साथ ही पुलिस कर्मियों ने फरार युवक के परिजनों को अविलंब आरोपित को सरेंडर कराने का निर्देश दिया। Panjwara थाना पुलिस ने थाना क्षेत्र के लखपुरा गांव से रविवार को दो जिंदा कारतूस के साथ एक युवक को गिरफ्तार किया है। पकड़े गए युवक की पहचान लखपुरा निवासी मोहन मांझी के 25 वर्षीय पुत्र राजीव मांझी के रूप में हुई है। इसके बारे में जानकारी देते हुए थानाध्यक्ष अनिल कुमार साव ने बताया कि गुप्त सूचना के आधार पर रविवार सुबह लखपुरा गांव के मोहन मांझी के घर छापेमारी की गई। यहां से पुलिस को 315 बोर के दो जिंदा कारतूस बरामद हुए, जिसके बाद पुलिस ने राजीव मांझी को गिरफ्तार कर लिया। पकड़े गए युवक को सोमवार को पुलिस अभिरक्षा में जेल भेज दिया गया।